Good morning dear students. देखिए आज हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सपेरिमेंट टू। ये हमारे लैब प्रैक्टिकल्स के एक्सपेरिमेंट्स की सीरीज चल रही है, जिसमें अभी तक हमने दो एक्सपेरिमेंट, एक में प्री लैब और दूसरे दूसरे में एक्सपेरिमेंट वन कंप्लीट कर लिया है। आज हम एक्सपेरिमेंट टू, जिसका एम है preparation of 500 ml sodium hydroxide solution, इसको डिस्कस करेंगे। Myself doctor Tejpal Singh, assistant professor in Pataliputra university Patna. तो देखिए इस एक्सपेरिमेंट को कैसे परफॉर्म करते हैं। एम में तो सीधे हम लिखेंगे एक्सपेरिमेंट, यानी कि एम क्या है हमारा, preparation of 500 ml N Y ten sodium hydroxide solution. अब हमारे इसमें क्या यूज कर, देखिए एपरेटस रिक्वायर्ड, एपरेटस रिक्वायर्ड यानी क्या क्या एपरेटस की हमको नीड है। देखिए इसमें है मीजरिंग फ्लास्क, मीजरिंग फ्लास्क चाहिए हमको। देखिए फनल, मीजरिंग सिलेंडर, देखिए conical flask, glass rod, wash bottle, और देखिए ब्यूरेट, पीपेट, ईटीसी। देखिए इतने हमको चाहिए एपरेटस। एपरेटस में क्या क्या है बच्चों, measuring flask, funnel, measuring cylinder, conical flask, glass rod, wash bottle, burette और पीपेट। ये हमको चाहिए एपरेटस। और देखिए केमिकल्स की क्या नीड है, केमिकल्स रिक्वायर्ड। हमारा एम क्या है बच्चों, Sodium Hydroxide Solution का Solution प्रिपेयर करना है। तो हमको चाहिए देखिए NaOH, और देखिए ये NaOH क्या है, बेस है, और NaOH क्या है, सेकेंडरी स्टैंडर्ड है। हम आगे डिस्कस करेंगे। तो इसको टाइट्रेशन की आवश्यकता पड़ेगी, तो इसको टाइट्रेट करने के लिए चाहिए एक एसिड, ऑक्जेलिक एसिड, और ऑक्जेलिक एसिड लेंगे बच्चों हम एन वाई टेन का, देखिए ऑक्जेलिक एसिड। अब एसिड बेस है तो एक चाहिए इंडिकेटर, इंडिकेटर लेंगे हम फिनोप्थिलीन, हम फिनोफ्थलीन इंडिकेटर का यूज करेंगे। और क्या चाहिए बच्चों? डिस्टिल्ड वाटर, डिस्टिल्ड वाटर जो हमारा Solution बनाने में क्या होगा, काम आएगा। देखिए तो हमारा केमिकल्स में क्या आ जाएगा, Sodium Hydroxide, जिसका हम Solution प्रिपेयर करेंगे, और किसकी हेल्प से, ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड आपको लैब में दिया रहेगा एन वाई टेन का, या जितना भी रहे, हम ये एन वाई टेन का लेकर कैलकुलेशन करेंगे। और देखिए इंडिकेट चाहिए फिनोफ्थलीन, जो टाइट्रेशन में इंडिकेट करता है कलर को, और डिस्टिल्ड वाटर। अब इसका थ्योरी देखते हैं बच्चों। देखिए जो Sodium Hydroxide है ये सेकेंडरी स्टैंडर्ड है। जब ये सेकेंडरी स्टैंडर्ड है तो ऐसे Solution को हम डायरेक्ट वे करके नहीं बना सकते हैं। तो उनके लिए कौन सा मेथड यूज करते हैं, टाइट्रेशन का। तो वही हम थ्योरी में डिस्कस करेंगे। देखिए Sodium Hydroxide, Sodium Hydroxide is, या Sodium Hydroxide देखिए absorb, absorb moisture, absorb moisture from the atmosphere, atmosphere. ये एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। इसलिए क्या है, ये सेकेंडरी स्टैंडर्ड है, यानी कि it's a secondary standard solution, secondary standard solution. देखिए और आगे डिस्कस करेंगे बच्चों, ये थोड़ा सा मैं आगे इसको मिटा रहा हूँ। सेकेंडरी स्टैंडर्ड Solution, जब ये सेकेंडरी स्टैंडर्ड Solution है तो हम ऐसा Solution डायरेक्ट वे करके नहीं बना सकते हैं, यानी कि hence its solution is not prepared by direct weighing, by direct weighing, लेकिन डायरेक्ट वे करके इसको प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। तो हम कौन सा मेथड यूज करेंगे, टाइट्रेशन का। हम देखिए टाइट्रेशन का मेथड यूज करेंगे, यानी कि it is prepared, from given approx one N. देखिए आपको वन एन का क्या मिलेगा, NaOH solution, NaOH solution. देखिए अप्रोक्स लिखा हमने, जिसका स्ट्रेंथ हमको अभी कंप्लीट पता नहीं है। तो पहले क्या करेंगे हम, जो Solution हमको लैब में दिया जाएगा वो अप्रोक्स कितना होगा, वन एन का। तो ये अप्रोक्स वन एन का है, तो हम ऑक्सिलिक एसिड की हेल्प से इस NaOH की जो एक्यूरेट कंसंट्रेशन है वो डिटरमाइन करेंगे। फिर उस एक्यूरेट कंसंट्रेशन से हमको बनाना है 500 ml किसका, एन वाई टेन का। अब हमको मिला है वन एन, हम कैलकुलेशन करके और टाइट्रेशन से डिटरमाइन करेंगे कि इसकी कंसंट्रेशन कितनी है। तो ये ज़्यादा कंसंट्रेटेड है और ये क्या है हमारा N Y ten, zero point N का, जीरो पॉइंट वन का। देखिए तो हम ईजिली से डाइल्यूट करके जो दिया हुआ अमाउंट है ये Solution प्रिपेयर कर सक-, कर सकते हैं। देखिए तो हम लगाएंगे इसमें मेथड। अब हम स्टार्ट करेंगे बच्चों प्रोसीजर, कि हम कैसे टाइट्रेशन करेंगे और टाइट्रेशन करने के बाद जो हमारा एम है उसको हम कंप्लीट करेंगे। अब बच्चों हम स्टार्ट करेंगे प्रोसीजर। प्रोसीजर तो बच्चों अब इसमें देखेंगे इसकी प्रोसीजर। प्रोसीजर में क्या हमने कहा था, क्या यूज करते हैं, टाइट्रेशन मेथड। टाइट्रेशन बच्चों ये क्या है, ब्यूरेट है। इसमें फिल करना है हमको एन वाई टेन का oxalic acid, oxalic acid solution. ये ब्यूरेट का स्टैंड है बच्चे, ब्यूरेट में ये मार्क लगे रहते हैं। इसमें अप्रोक्स 50 एम एल Solution आता है, 50 एम एल का ब्यूरेट रहता है। ये देखिए, ये देखिए कॉर्क है, नोब है, जिसे मूव करके क्या करेंगे हम, ड्रॉप बाय ड्रॉप इसमें ऐड करेंगे। ये हमारा बीकर है या फिर कॉनिकल फ्लास्क है। इसमें हमने लिया है 5 M L approx one N का NaOH solution, NaOH solution देखिए 5 एम एल। और इसमें क्या करते हैं देखिए, जैसे बीकर में ये लिया 5 एम एल Solution, इसका हमको जो एग्जैक्ट, एग्जैक्टली कंसंट्रेशन है वो अभी नोन नहीं है, तो इसमें ऐड करते हैं हम फिनोप्थलीन, फिनोप्थलीन इंडिकेटर।
फिनोप्थलीन इंडिकेटर देखिए। और जैसे ही इसमें फिनोप्थलीन इंडिकेटर यूज करते हैं, इसका कलर हो जाता है पिंक कलर, ये कलर होता है सीधे पिंक कलर, पिंक कलर। और उसका क्या करते हैं, जैसे इसका पिंक कलर होगा थोड़ा सेक कर लेंगे ताकि ये पूरा जो फाइव एम एल बीकर का Solution है NaOH यूनिफॉर्म हो जाए। उसके बाद बच्चों क्या करेंगे, इसको मूव करते हैं नोब को, देखिए जो कॉर्क है, और ड्रॉप बाय ड्रॉप जो ऑक्सिलिक एसिड Solution है बीकर में ऐड करते हैं, और तब तक ऐड करते हैं जब तक का इस, इसका पिंक कलर डिसअपियर ना हो जाए। जब तक ये पिंक कलर क्या ना हो जाए, डिसअपियर मतलब गायब ना हो जाए, तब तक ऑक्सिलिक एसिड को ड्रॉप बाय ड्रॉप बीकर में जिसमें NaOH है इसमें ऐड करते हैं, और तब तक ऐड करते हैं बहुत ही सावधानी के साथ एक्यूरेटली जब तक इसका पिंक कलर गायब ना हो जाए। जहां पर पिंक कलर गायब होगा बच्चों, वही रीडिंग क्या करते हैं, नोट कर लेते हैं। मान लीजिए इनिशियल रीडिंग है और जहां पर ड्रॉप होता है वो क्या है, फाइनल रीडिंग है, फाइनल रीडिंग है। और इस एक्सपेरिमेंट को लगभग तीन बार क्या करते हैं, दोहराते हैं, रिपीट करते हैं, ताकि हमको एक एग्जैक्ट रीडिंग मिल जाए कि five M L NaOH को न्यूट्रल करने में ऑक्सिलिक एसिड के कितने वॉल्यूम यूज हुए हैं। और जैसे ही हमको पता लग जाएगा कि N by ten oxalic acid के इतने वॉल्यूम यूज हुए हैं, तो हम कैलकुलेशन से जो ये NaOH है इसकी कंसंट्रेशन डिटरमाइन कर सकते हैं। यही मेथड कहलाता है बच्चों टाइट्रेशन मेथड, टाइट्रेशन मेथड। और हमने यूज किया है N by ten oxalic acid, ये प्राइमरी स्टैंडर्ड है। प्राइमरी स्टैंडर्ड का मतलब ये है इसको डायरेक्ट वे करके बना सकते हैं, और ये हमने पिछले एक्सपेरिमेंट में डिस्कस भी किया है, आप प्ले लिस्ट में जाकर इसको चेक कर सकते हैं। तो देखिए प्रोसीजर में यही मेंशन करना है। देखिए take N by ten oxalic acid in a burette, देखिए, and five M L of and five M L of NaOH यानी कि sodium hydroxide in a beaker. देखिए इन ए बीकर, इस बीकर में क्या लिया हमने, five M L NaOH। और उसके बाद क्या करते हैं बच्चों, देखो ऐड टू टू थ्री यानी कि दो या तीन drops, drops of phenolphthalein indicator, drops of phenolphthalein indicator indicator in a beaker, in a beaker. इस बीकर में दो या तीन ड्रॉप्स का डालना है, इंडिकेटर डालना है। देखिए तो हम देखते हैं the colour, the colour of NaOH turns to pink after the addition of, after the addition of phenolphthalein, after the addition of phenolphthalein indicator. जैसे ही हमने फिनोफ्थलीन की दो या तीन ड्रॉप्स इसमें ऐड की हैं, इसका कलर हो जाएगा बच्चों पिंक कलर इंडिकेटर्स। अब आगे क्या करना है देखो, हाँ, इसको क्या करते हैं, सेक करते हैं ताकि ये क्या हो जाए, पूरा यूनिफॉर्म हो जाए, यानी कि shake the beaker for uniformity of the solution, for uniformity of the solution. अब बच्चों क्या करना है, जैसे इसका पिंक कलर हुआ वैसे इस नोब को मूव कर क्या करना है, जो ऑक्जेलिक एसिड है ब्यूरेट में ड्रॉप बाय ड्रॉप इसमें ऐड करना है। Now from the burette, from the burette the oxalic acid poured into the beaker, into the beaker while the color of the beaker, by the color of the beaker, ये कौन सा कलर, पिंक कलर बच्चों, while the pink color, क्योंकि बीकर कलर क्या हो गया था, pink colour, while the pink colour of the beaker turns to disappear, turns to disappear. देखिए हमें तब तक ऐड करना है ऑक्सैलिक एसिड जब तक ये पिंक कलर डिसअपियर ना हो जाए। देखो while the pink colour of the beaker turns to disappear, और इसको हम लोग रिपीट करना है क्योंकि एक बार में तो गलत एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है। दिखाई दिया एक बूंद ज़्यादा पड़ गया या दो तीन ड्रॉप ज़्यादा चला गया, तो इसको रिपीट करना है, यानी कि repeat the experiment, repeat the experiment to get, to get concordant reading, ताकि हमको ये क्या कॉन्कॉर्डेंट रीडिंग मिल जाए। रीडिंग देखिए कॉन्कॉर्डेंट रीडिंग। तो ये हमारा बच्चों क्या है इसका प्रोसीजर। आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब मैं इसको थोड़ा क्या कर रहा हूँ, मिटा रहा हूँ, to get the concordant reading. बस अब हमारा कैलकुलेशन काम बचा है बच्चों। इसकी टेबल बनाते हैं हम। देखो अब टेबल में देखो, टेबल में क्या है देखिए, number of observation, number of observation short में लिखते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन देखिए, और वॉल्यूम ऑफ NaOH किसमें लेना है, एमएल में, और initial burette reading, reading ML, final burette reading ML. और देखिए ये कौन कौन कॉन्कॉर्डेंट रीडिंग देखिए, मान नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन 1 देखिए, वॉल्यूम हमने कितना लिया है 0.5, जो हमने बीकर में लिया है। देखिए वॉल्यूम NaOH, इनिशियल रीडिंग क्या है, सपोज 0.0, 0 से स्टार्ट कर रहे हैं हम। मान लिया फाइनल रीडिंग क्या है 40.1, सपोज, सपोज मान लिया हमको कि 40.1 एम एल ऑक्सिलिक एसिड के यूज हुए हैं न्यूट्रल करने में, किसको, NaOH को। दूसरा बार करते हैं रिपीट, देखो ये हमने सेम लिया है 0.5, देखिए इनिशियल 0 है, सपोज ये आया 40 एम एल। देखिए तीसरा फिर परफॉर्म किया हमने, मतलब रिपीट कर रहे हैं हम एक्सपेरिमेंट को। देखिए 0, ये भी कितना आया, 40 आया। देखिए तो कंकॉर्डेंट रीडिंग कितना आएगी बच्चों, 40। देखिए 40, मतलब एक्यूरेट रीडिंग क्या है 40, यानी कि 40 एम एल किसके यूज हुए हैं, N by ten oxalic acid के। तो ये हमारी टेबल है।
आपको अच्छे से ड्रॉ करना है अपनी प्रैक्टिकल नोटबुक में। ये बच्चों ये देखो, ये अब हम स्टार्ट करेंगे कैलकुलेशन पे। तो बच्चों हम देखेंगे अब कैलकुलेशन, ठीक, कैलकुलेशन, क्योंकि हमारे पास रीडिंग आ चुकी है टाइट्रेशन से, किसकी, ऑक्सिलिक एसिड की। कैलकुलेशंस, दी कैलकुलेशन का पहला पार्ट है, देखिए वॉल्यूम ऑफ, देखिए इसमें वॉल्यूम ऑफ ऑक्सिलिक एसिड, देखिए वॉल्यूम ऑक्सिलिक एसिड कितना है, 40 M L. Volume of oxalic acid 40 M L, जो कहाँ से आया, टाइट्रेशन से। और इसकी नॉर्मेलिटी कितनी है, नॉर्मेलिटी ऑफ ऑक्सिलिक एसिड देखिए एन वाई टेन, हमने कौन सा लिया है ऑक्सिलिक एसिड, एन वाई टेन का है, देखिए एन वाई टेन। और देखिए volume of N U H, volume of NaOH कितना है, फाइव एम एल, देखिए। और नॉर्मेलिटी ऑफ NaOH, देखिए ये हम, ये हमको पता करना है, ये हमको डिटरमाइन करना है। तो वी हैव, देखिए N one V one equal N two V two, देखिए ये फॉर्मूला लगाना हमको, N one V one equal N two V two, जहाँ एन क्या है नॉर्मेलिटी और वी क्या है वॉल्यूम। तो देखिए हमने क्या क्या है ऑक्सिलिक एसिड में क्या है N one N Y ten, देखिए और वॉल्यूम कितना लगा फोर्टी एम एल, और इसमें क्या है एन टू हमको डिटरमाइन करना है, और वॉल्यूम कितना बच्चों फाइव एम एल। देखिए तो एन टू आएगा हमारा, देखिए एन इंटू फोर, देखिए जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ओवर देखिए फाइव, तो हमारा जाएगा ये जीरो पॉइंट एट एन, देखिए जीरो पॉइंट एट एन।
यानी कि जो हमने लिया था अप्रोक्स माना था वन एन का, जिसका हमको कंसंट्रेशन डिटरमाइन करना था, वो टाइट्रेशन कितना है zero point eight N. Accurate कितनी है कंसंट्रेशन उसका जीरो पॉइंट एट। अब देखिए जीरो पॉइंट एट निकल गया है। अब दूसरी कैलकुलेशन से हम निकालेंगे कि जीरो पॉइंट एट नॉर्मेलिटी के हम कितने वॉल्यूम लें ताकि एन बाई टेन में five hundred M L sodium hydroxide बन जाए। तो देखिए दूसरी कैलकुलेशन देखिए, देखिए सेकंड कैलकुलेशन क्या करेंगे, यानी जीरो पॉइंट एट के जीरो पॉइंट एट एन आया है हमारा, जीरो पॉइंट एन के एट के कितना वॉल्यूम हम लें ताकि हमारा five hundred M L N by ten का Sodium Hydroxide Solution तैयार हो जाए। Sodium Hydroxide Solution क्या हो जाए, तैयार हो जाए। देखिए यानी ये भी फॉर्मूला सेम है, N one V one equal N two V two. बच्चों देखो तो हम देखेंगे, देखिए तो वी आएगा, देखिए ये five hundred over ten over देखिए जीरो पॉइंट एट, देखिए तो जीरो से जीरो का देखिए ये पॉइंट हटेगा, यहाँ जीरो फिर बढ़ जाएगा, ये आएगा आपका five zero zero over eight, देखिए five zero zero over eight. अब देखिए इसको कैलकुलेट करते हैं हम इसको, तो ये बच्चों आएगा, देखिए सीधे काटते हैं इसको, फोर टू फिफ्टी, देखिए अब फोर से काटते हैं छः, चार तीन चौबीस बचा दो हो गया दस, चार दूनी आठ पॉइंट दो, चार पंजे बीस, देखिए कितना है sixty two point five M L. देखिए यानी कि हम sixty two point five M L किसके जीरो पॉइंट एट एन के लेते हैं और वॉल्यूम कितना कर देना हमको फाइव हंड्रेड एम एल, तो हमारा जो एन एच बनेगा किसका बनेगा एन वाई टेन का। तो क्या करना सिंपल देखिए आप, ये हमारा मान लिया क्या है फ्लास्क है या मेजरिंग फ्लास्क, देखिए अच्छे से ड्रॉ करते हैं ये बच्चों। सपोज ये मार्क है हमारा पाँच सौ एम एल का, देखिए इस पर हम क्या करेंगे sixty two point five M L इसके हमने ऐड कर दिया, देखिए sixty two point five M L किसका जीरो पॉइंट एट का, देखिए एन का, NaOH का। अब इसमें हम डालेंगे डिस्टिल्ड वाटर, डिस्टिल्ड वाटर देखिए, और कितना डालेंगे ताकि मार्क हो जाए फाइव हंड्रेड एम एल का, तो ये पूरा फुल हो गया है और हमारा क्या बन गया है अब एन वाई टेन का, क्या एन वाई टेन बन गया हमारा पाँच सौ M L N O H बच्चों, NaOH देखिए बस हमको ये करना है, तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा। देखिए रिजल्ट रिजल्ट में जाकर बच्चों सीधे देखिए, यानी रिजल्ट सिंपल है हमारा, the preparation, the preparation of N by ten NaOH solution was successful, was successful. देखिए यानी कि दो कैलकुलेशन में हमारा ये एम कंप्लीट हो गया है। Thank you.